अब वो जो हमने नाया फ्लैट लिया ना उसका डेक्रेशन करवाने के लिए आपने बोला है यहां वो तल आ जाए ए ए हीरो चल पुलीस टेशन लेकिन क्यों साब च्या हुआ तो उन्हें अपनी मां का मडर किया है ना कि अरे नई साब कर रहें मैंने कोई मटरा बदरा किया है ऐसके मां के मर वह तीन साल हो गये तो क्या मैं जूट बोल रहाँ हां जूट बोल रहां तो यह सच बोल रही है मेरी मां को मर और इवर तीन साल हो चुके है अरे कोई गलत फैमी नहीं हो रही है चल आपके पास कोई पूरूफ है क्या मेरे खिलाफ तो यह क्या है जो नीचे है यह पूरूफ ही तो है ना आप यह तो पॉलीथीन है यह पॉलीथीन है हां इसी से कई माओं का तुन्हें मडर किया है मैं को समझा नहीं साब आप क्या केना चाहरे हैं तुम लोग पड़े लिखे लोग हो ना हां आए दिन तुम्हारे जैसे लोग खाते हैं और यही पॉलीथीन फेक देते हैं हमारे यहां की जो रोड पर घूमती हुई गाये है ना वो खा लेती है पर गाये को तुम लोग अपनी मा मानते हो ना हां और यही माए कई महीनों तक तड़ती रहती है ना उनके पास डॉक्टर होता है ना देखभाल करने वाला कोई लोग है और बोलते हो कि माह से प्यार क की वज़े से आए दिन लाखों माय रोड पर मरती हैं उनकी देखभाल करने वाला कोई नहीं होता है और हम इंसान कहां से कहां तक पहुच गये हैं रोज सुनते हो ना कि कोई बंदर किसी इलेक्ट्रिक शॉक लगने से मर गया क्यूं क्योंकि हम पेड़ काटते जा रहे हैं हरे जो चिडिया अपना आसियाना बनाती थी ना पेड़ों पे वो भी हम काटते जा रहे हैं तो चिडिया रहेंगे कहां हम इंसान-इंसान कहलाने लाइक बचे ही नहीं हम जानवर हैं एक दिन दुनिया ऐसे होगी जो विरान हो जाएगी सिर्प इंसान-इंसान दिखेंग हम लोग कितने अजीव हो चुके हैं ना बहुत बड़ी बड़ी बाते करते हैं रोज नहीं नहीं संस्थाय खोलते हैं कभी गाय कभी बंदर तो कभी कुटों के नाम लेकिन हम अपनी आत्ते नहीं सुधार रहें किस वज़े से प्रकृति का इतना नुकसान होते जा रहा है कि प्लास्टिक के वज़े से इतना ही बोलना चाहूं आप लोग पढ़े लिखे-लोग समाज को सही दिशा दिखाओ अपना घरना कोई गंदा नहीं देखना चाहते हैं लेकिन यह जो प्रकृति इतनी अच्छी सुन्दर है उसको हर कोई गंदा करता है अरे मत करो या कि इसी के वज़े से हम हैं इसी के वज़े से दुनिया है और गाय तो हमारी माता है कि सब्सक्राइब कर देना आपने जितनी बड़ी सीखाज हम लोगों को दी है ना हम लोग की आखी खुल गई है अंता कभी जिन्दगी में हम लोग ऐसी गंदगी नहीं करेंगे ना कहीं पेपर कॉले थे इस सब फैलाएंगे क्या हमारी गव माता को या किसी भी पशुपक्षी को कोई हानी ना पहुचे इससे पूड़ा अभी हम उठायेते हैं हाँ